पदलता मौसम अपने साथ कई बीमारियां लेकर आता है और मानसून के मौसम में खासकर सिर्दर्ध जिकॉम और खांसी की समस्या आम होती है इन सामान्यसी दिखने वाली बीमारियों का अगर सही समय पर उपचार न किया जाए तो ये आपके शरीर में गंभीर समस्या पैदा कर देती है खांसी भी एक ऐसी समस्या है जो मौसम में बदलाव से आपको दिक्कत दे सकती है मौसम की जरा सी करवट लोगों को खांसी और जुकॉम जैसी समस्याएं दे सकती है अगर खांसी का समय रहते इलाज न किया जाए तो ये टीबी का रूप ले सकती है हाला कि खांसी होने पर ये पता होना जरूरी है कि आपको कैसी खांसी है सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी ज्यादातर लोगों को परिशान करती है खांसी चाहे बड़े को हो या फिर बच्चों को सभी को परिशान कर देती है ये एक ऐसी समस्या है जो घर के किसी भी सदस्य को होने पर पूरे घर को तकलीफ में डाल देती है खांसी हुने पर इंसान को अपने सभी काम करने में दिक्कत आती है और उसका किसी भी काम में मन नहीं लगता अगर आप भी बजार से खांसी का सिर्फ ले लेकर परिशान है गए हैं और आपकी खांसी जाने का नाम नहीं ले रही है तो हम आपको इसी समस्या से निजात पाने का बेहद आसान और अच्छुक उपाय बताने जा रहे हैं जिसे आजमा कर आप मिंटू में खांसी की समस्या से चुटकारा पा सकते हैं खांसी को दूर करने के असरदार उपाय अगर आप काफी समय से खांसी की समस्या से परेशान हैं तो एक चमच शहद लेकर उसे चाट लें ऐसा करने से आपके शरीर में बनने वाला कफ जल्द ही निकल जाएगा और खांसी से राहत मिलेगी अगर आप खांसी की समस्या को जर से मिटाने चाहते हैं तो एक चम्मच शेहद में आंगले के पाउडर की थोड़ी मात्रा मिलाएं और सुबह शाम उसका उसका सेव न करें नियमित रूप से ऐसा करने से खांसी की समस्या से राहत मिलेगी दवाईयां खाने के बाद भी अगर खांसी कम नहीं हो रही है और खांस्ते खांस्ते आपके सीने में दर्द हो गया है तो आप सरसों तेल को गर्म करके उसमें थोड़ा कपूर मिलाकर अच्छी तरह से चाती और पीच की मालिश करें दिन में तीन बार तक ऐसा करने से खांसी की समज, यार और दर्द से चुटकारा मिलता है अगर आप जल्द से जल्द खांसी को ठीट करना चाहते हैं तो एक चम्मच हल्दी पाउडर को दूद में मिला कर पिएं ऐसा करने से खांसी की समस्या से निजात मिलती है अगर आपको सूखी खांसी है तो एक बतासे में थोड़ा सा लोग का तेल लगाकर खा लें. ऐसा करने से आपको सूखी खांसी में काफी राहत मिलेगी. इसके अलावा आप सूखी खांसी से राहत पाने के लिए आप मुझ में सौफ रख कर चबाएं. नियमित रूप से ऐसा करने से खांसी से चुटकारा मिलता है खांसी से चुटकारा पाने का सबसे अच्यूप तरीका है गाई के घी को लेकर उसे च्छाती पर मलना दिन में दो बार ऐसा करने से भी खांसी में जल्दी आराम मिलता है झाल झाल